हाई गाई इसका प्राइस है फिफ्टीन रूपीज पर ते सें 4GB राम वेरेंट तो यहाँ पे यह वीडियो भी आता है गिप अवे के अंडर और आपको सिंप्ली करना क्या है कॉमेंट छोड़नी है अची सी एक लाइक करना है और आप जी सकते हैं हर अफते अमजोन के 20 वाउचर हर वाउचर का प्राइस है गाईस अंडर रूपीज और आप कुछ भी इंग वाउचर से अमजोन पर शॉपिंग कर सकते हैं और कंपारिसन के लिए गाईस वीडियो गेमिंग, multi-tasking with a smooth experience कर पाएंगे विद टाइम जैसे जिसे आप फोन में अप्स बढ़ते जाते हैं प्रोसेसर फोन थोड़ा ओल्ड होता रहते तर प्रोसेसर उसे सपोर्ट करेगा वहीं यहां पे अप्सन गालक्सी जेट में स्नाप्रागन 450 चिपसेट में मुलता है क्या जाना होगा Xiaomi Redmi Note 5 Pro की तरह, second important thing which is the camera, camera के मामले में पीछे की तरह यहां पे 16 प्लस 5 में का पिसल के camera मिलता है वहीं है 12 प्लस 5 में का रेर कामरा मिलता है लेकिन यहां पे Samsung में दिया है काफी बड़ा पर्चर साइज होगी है F1.7 वहीं Xiaomi के फोन में हमें F2.2 और F2.0 का अगर आप Bokeh Mode, Depth Mode images भी चाते हैं अब नॉमल इमेज़ भी चाते हैं तो Samsung आपको एक बड़ा इमेज प्रवाइब कर देगा, पर्चर साइज काफी बड़ा है, लाइज आपकी बड़ा आईगी, उससे इमेज आपकी बेटर आईगी, फ्रैंट के साइज की बात करें तो Megapixel count यहाँ पर जाद है, तो even out गो जाद है, आपको एक अच्छा experience frontizing camera दोनों की अच्छे selfies देंगे, और guys अगर वीडियो की बात करें, तो 4K वीडियो तो इस वह बन ही नहीं सकते हैं, क्योंकि Snapdragon 450 chipset is not capable of supporting the 4K video resolution, so यहाँ पर maximum आप 1080 रुपी यहाँ फुल HD वीडियो रिक अभी जो Xiaomi का software है, वो allow नहीं करता, surprisingly आपको इस शुट करने का, तो hopefully Android OU में solo हो जागी, अफिर आपको external app डालते हैं, तो उसके थुर आप 4K video record कर सकते हैं, जैसे MX camera कोई और आप डाल लीजिए, तो इसका processor support करते हैं, यहाँ पर तो possible ही नहीं है, और अगर battery size की बात करें, 35 2500 mh battery, Samsung में मिलती है, 4000 mh battery, Xiaomi Redmi Note 5 में pro में मिलती है, एक दिन अराहम से चल जाती है, दोने बाटरी, इतना major फरक नहीं आए है, कि यहाँ डिस्प्लेi Full HD नहीं है, यहाँ पर डिस्प्लेi Full HD है, और प्रसेसर थोड़ा fast है, तो बाटरी भी even out हो जाती है, software की बात करें, आपक यहाँ पर archive solve हो गया, और guys, आखिरकार हम बात कर लेके हैं, डिस्प्लेi की, तो यहाँ पर 6 इंच का डिस्प्लेi, 5.99 इंच का डिस्प्लेi, लेकिन यहाँ पर डिस्प्लेi सिर्फ HD प्लस है, यहाँ पर Full HD प्लस है, हाला कि यह Super AMOLED HD प्लस डिस्प्लेi है, एक अच्छा overall quality provide करेगा, लेकिन फिल भी मैं यहाँ पर Full HD प्लस डिस्प्लेi के साथ ही जाना चाहूंगा, so guys, overall आप देखें, तो 15,000 पे के price point में, आपको 4GB RAM मिल रही है, 64GB internal source space मिल रही है, यहाँ पर भी आपको 20 सम मिल रहा है, लेकिन आपको 19,000 देने पढ़ रहे है, और अगर आपक 30GB RAM मिल जाएगी Xiaomi Redmi Note 5 Pro में, हाला कि एक बात ध्यान रखिए, यहाँ पर rare camera फोटो खीश रहे है, ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगा, Samsung का, but Xiaomi का कुछ कम नहीं है, थोड़ा सा आप 19-20 का ही फरक मानिएजे, 20 सी हो जाएगा, यह 19 हो जाएगा, front facing आपको दोनों फोन के अच सकता है, so overall 15,000 रुपे और यहाँ पर 19,000 रुपे में, guys, एक अच्छा सवादा है कि आप 15,000 रुपे लगा के यहाँ पर Xiaomi Redmi Note 5 Pro की तरफ जाएगे, so that would be a much more sensible decision, और guys, hopefully आपको वीडियो पसन आया होगा, मुझसे करें को जाएगे, subscribe बटन, hit कर दीजे, competition में पाट लेजे, आ Amazon के बाउचर जी सकते हैं, अच्छे का से और रडीम कर सकते हैं उने, और अपनी comment section में चोड़ दीजे, कोड़ी कोई है, guys, मैं सब पर्च लेहाँ सागोंगा, guys, this is Ajis, signing off, have a great day.